हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रांशु, सभी का स्वागत करता हूं CryptoVel के बिल्कुल फ्रेश वीडियो के अंदर। तो यहाँ पे आ, सुमर सिंह भाई, सॉरी अगर गलती से गलत नाम लिया हो तो, तो यहाँ पर उन्होंने मुझे टैग करा और बताया है कि क्रिप्टो हनुमान ने यहाँ पर एक पोस्ट किया था जिसके अंदर जो बैंक अकाउंट्स हैं वो यहाँ पे फ्रीज हो रहे हैं, यानी कि जो बाइनेंस के ऊपर P2P scams आप कह सकते हो हो रहे हैं या फिर जो ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं उसके अंदर यहाँ पर आ, कुछ ना कुछ हम कह सकते हैं कि स्कैमर्स की वजह से जो जेन्युइन पार्टीज़ हैं जो शायद अपने ट्रांजेक्शन कर रही है उनके भी अकाउंट यहाँ पे फ्रीज हो रहे हैं। और ये चीज़ आप क्लियरली देख पाएंगे यहाँ पर जो पुलिस स्टेशन है वो सारी डिटेल्स और जो अमाउंट है वो भी बहुत छोटा है, ऐसा भी नहीं है कि बहुत बड़ा अमाउंट हो, टेन थाउजेंड के आसपास ही है। और एक्सिस बैंक की तरफ से ये केस हमें देखने को मिला है। तो व्हाट्स uh, इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है, हम उस पर आज बात करते हैं, क्योंकि देखो P2P और ये सब तो अब हम जान ही गए कि स्कैम्स हो रहे हैं, स्कैमर किस तरह ऑपरेट करते हैं ये भी हम समझ गए कि किसी और का अकाउंट हैक करा, आपके साथ ट्रांजेक्शन करी Binance P2P पे आके, एंड that's it. अब देखो इसके कुछ बेसिक सॉल्यूशन है जो सबको पता है कि वेरीफाइड मर्चेंट से ट्रेड करो, ये करो वो करो, पर हम उनके ऊपर बात नहीं करेंगे। हम उन सॉल्यूशंस पे बात करेंगे जो पॉसिबिलिटी जिनकी ज़्यादा है, जहाँ पे कि आप ट्रैप में ना फंसें। और दूसरा यहाँ पर कि इस सॉल्यूशन में आप लोगों को आगे थोड़ा आना पड़ेगा, नहीं तो ये स्कैम्स किसी के साथ भी हो सकते हैं। और यहाँ पर ये स्कैम अगर होते हैं तो प्रॉब्लम भी उस पर्सन को सबसे ज़्यादा होती है। चलिए तो अब सॉल्यूशंस की बात करते हैं कि इसके क्या-क्या सॉल्यूशंस हो सकते हैं। सबसे पहला कि वेरीफाइड मर्चेंट, जो कि हम लोगों ने बात करी थी, आप उसको पहली प्रायोरिटी पे तो रखो कि आप एक वेरीफाइड मर्चेंट से ट्रेड करो। लेकिन इसमें एक चीज़ का ध्यान रखो कि अगर आपने किसी भी प्लेटफॉर्म के ऊपर पहले से कोई ट्रेड करा है किसी अदर पर्सन के साथ में और जिसके साथ आपको कोई भी इशू नहीं हुआ है, तो दूसरा सॉल्यूशन मैं आपके लिए ये दे सकता हूँ कि आप उसी सेम पर्सन के साथ ट्रेड करो जिसके साथ आपने ऑलरेडी ट्रेड पहले किया है। उसका बेनिफिट क्या होगा कि भले आपको रेट अच्छा नहीं मिलेगा मार्केट के अंदर, लेकिन आपको हो सकता है कि आपको सेफ्टी यहाँ पे ज़्यादा मिले, क्योंकि उस पर्सन के आपने पहले ट्रेड किया था, कभी कोई इशू नहीं आया। तो आप दोबारा अगर उस पर्सन के साथ सिमिलर ट्रेड करते हो, P2P ही अगर आपको करना है, तो आप डेफिनेटली यहाँ पे जा सकते हो और ईजिली अपने ट्रेड को कर सकते हो। मैं किसी भी इंडियन एक्सचेंज में आने के लिए इसलिए नहीं बोल रहा क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा इशूज चल रहे हैं फंड से रिलेटेड एंड बहुत सारी चीज़ें, तो वो यहाँ पे प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। तीसरा सॉल्यूशन जो हमारे पास है वो होता है ओटीसी ग्रुप। ओटीसी ग्रुप का मतलब ये होता है कि ओवर द काउंटर आपके ट्रेड्स होना, यानी कि एक ऐसा छोटा सा ग्रुप अपना किसी के पास बना लेना जहां पे कि कुछ पर्टिकुलर ट्रस्टेड पर्सन हो और उनके बीच में ही डीलिंग हो, जिससे कि ना तो खरीदने वाले को दिक्कत हो ना बेचने वाले को दिक्कत हो। और ऐसे ग्रुप के अंदर आप वहाँ पे केवाईसी भी कर सकते हो सामने वाले की, जिससे कि अगर आगे पीछे कोई इशू आता है तो आप उस पर्सन से डायरेक्टली कॉन्टेक्ट भी कर सको। अब ये जो ओटीसी ग्रुप होता है ये आप किसी भी यूट्यूबर के थ्रू भी जा सकते हो। मेरा कोई अभी तक ग्रुप नहीं है और अब इसको मैनेज करने के लिए मेरे पास अभी मैन पावर भी नहीं है, तो मैं इस ग्रुप को नहीं बना रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग चला रहे हैं, तो आप उनको अप्रोच कर सकते हो और ऐसे ग्रुप के अंदर आप भी यहाँ पे शामिल ज़रूर हो सकते हो। चौथा तरीका जो है वो एक ऐसा तरीका है जिसमें आपको पे करना होगा टीडीएस। अगर आप टीडीएस पे करने को रेडी हो, क्योंकि देखो मेजोरिटी लोग टीडीएस टैक्स पे करने को रेडी नहीं है क्रिप्टो के ऊपर और कहीं ना कहीं उनको भी यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। अगर आप यहाँ पे टीडीएस पे करने को रेडी हो तो यहाँ पर एक पूरी तरीके से एक जेन्युइन वर्क किया जा सकता है जहाँ पे कि आप अपने क्रिप्टो को बाय और सेल कर सकते हो, वो भी मार्केट के एक पर्टिकुलर रेट के ऊपर, और वो कोई भी इशू नहीं होगा जहाँ पे कि आपके अकाउंट फ्रीज या किसी भी तरीके का झमेला यहाँ पे आए। हालांकि ये जो सिस्टम है टीडीएस पे करने वाला, इसके लिए कुछ कंपनीज अभी भी मार्केट में अवेलेबल हैं जिनको कि आप चेक कर सकते हो, लेकिन इसका जो पूरा का पूरा सॉफ्टवेयर है वो बनाना अपने आप में एक कॉस्टली चीज़ है और कहीं ना कहीं इसके पीछे की पूरी मैकेनिज्म को बनाना भी एक टफ है, जिसके अंदर टीडीएस के पार्ट के लिए भी कहीं ना कहीं आपको पर्सन्स को हायर करना पड़ेगा और वो टीडीएस आपका हर मंथ के हिसाब से पे ऑफ भी यहाँ पे होगा, जितने भी ट्रांजेक्शन यहाँ पे होंगे। तो ये वाला जो आप कह सकते हैं रास्ता है ये इतना ईजी नहीं है, इसके लिए फंडिंग थोड़ी ज़्यादा चाहिए, बड़ा एक ग्रुप चाहिए, लेकिन यही फिलहाल में मुझे कुछ तरीके समझ आते हैं जिसके थ्रू आप अपने ट्रेड को यहाँ पे कर सकते हो, सिक्योर तरीके से आप अपने पैसे को ले सकते हो और क्रिप्टो को इस इंडस्ट्री को यहाँ पे फलने फूलने दे सकते हो। क्योंकि स्कैमर्स जिस तरीके से वर्क कर रहे हैं वो आज नहीं तो कल किसी ना किसी को टारगेट कर रहे हैं और ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप किसी और ने स्कैम किया तो आप नहीं फंस सकते। अगर ए पर्सन ने बी पर्सन को स्कैम किया और इस बी पर्सन ने सी पर्सन से कोई ट्रांजेक्शन करी थी तो बी और सी दोनों के अकाउंट्स यहाँ पे हो जाएंगे बंद। जी हाँ, या फिर इस ए पर्सन ने किसी जेड पर्सन से ट्रांजेक्शन करी होगी और उस जेड पर्सन की ट्रांजेक्शन आपसे हुई होगी, तो इस ट्रांजेक्शन जहाँ पे एक जेन्युइन ट्रांजेक्शन भी थी तो भी इस पर्सन से इस पर्सन की ट्रांजेक्शन की वजह से सबके अकाउंट पे यहाँ पे लगेंगे ताले। तो ये कुछ मेजोरिटी प्रॉब्लम है जो कि इंडिया में हम अभी फेस कर रहे हैं। अगर हम किसी भी चीज़ को ये बोल दें कि वो अपने पी टू पी प्लेटफॉर्म को सुधार ले तो ऐसा बहुत ज़्यादा मुश्किल है। वेरीफाइड मर्चेंट के साथ बस फ़ायदा क्या होता है कि वो एक पर्टिकुलर अमाउंट वहाँ पर डिपॉजिट करते हैं, लेकिन ये सोचो कि अगर उनका अमाउंट ही छोटा है, मान लो कि अगर उनसे सिर्फ five thousand dollar as a deposit रखवाया और उनको जो ट्रांजेक्शन करना था वो यहाँ पर उनको एक लाख डॉलर का करना था, जिसके ऊपर वो ऑलरेडी उतना प्रॉफिट बना चुके हैं, तो वो भी यहाँ पे स्कैम कर सकते हैं। तो इसमें जो चीज़ें रहेंगी वो रहेंगी ये लास्ट की तीन, आप इन तीन चीज़ों पे फोकस करो। ये तीन चीज़ें अगर आपके साथ हो सकती हैं तो डेफिनेटली इनके थ्रू जाओ जहाँ पे कि आप ज़्यादा सिक्योर होगे और आपको भी पी टू पी में डर नहीं लगेगा, आपका अकाउंट फ्रीज नहीं होगा और आप आराम से इस इंडस्ट्री में काम भी यहाँ पे कर पाओगे। आई होप दोस्तों वीडियो आप सभी को यहाँ पे पसंद आई होगी। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ शेयर नहीं करा है तो तुरंत जाए शेयर करें ताकि वो सभी लोग भी क्रिप्टो मार्केट से अपडेटेड यहाँ पे रह सकें। और अगर आप आए फर्स्ट टाइम इस चैनल के ऊपर तुरंत जाइए चैनल को करिए सब्सक्राइब, साइड में देखिए नोटिफिकेशन बेल को दबा के क्लिक करें ऑल के ऊपर ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की इन्फॉर्मेशन प्रॉपर टाइम पे पा सकें। तो मैं मिलता हूं आपसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक have a great day and bye bye.